Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी DSSSB की भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एनटीटी की हो, पीआरटी की हो, tgt pgt की हो, स्पेशल एजुकेशन डास इत्यादि की हो। इसमें पेपर जो फर्स्ट होता है उसकी ये स्टडी गाइड है और ये है चक्षु प्रकाशन की। काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये। इसमें डिस्क्रिप्टिव स्टडी मटेरियल तो दिया ही हुआ है, साथ ही पैंतालीस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न भी दिए हुए हैं और इनकी पूरी विस्तृत व्याख्या भी आपको इस पुस्तक में मिलेगी। इसमें सारा सिलेबस कवर किया गया है, चाहे वो सामान्य अध्ययन हो, तर्कशक्ति हो, गणित हो, Hindi भाषा हो या English लैंग्वेज हो। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चक्षु प्रकाशन की और भी, भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, जैसे U P T T, U P triple S C और यहाँ पर stet इत्यादि की, LT grade की भी आती है। इस पुस्तक में उसी प्रकार के प्रश्नों का समावेश किया गया है जिस प्रकार के प्रश्न DSSSB की भर्तियों में पूछे जाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। और यहाँ पर विद्यार्थियों ने एक पोस्टर जारी किया है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि 5 फरवरी को लखनऊ में धरना प्रदर्शन होगा एनसीईआरटी निशातगंज में सुबह 10 बजे से। आगे लिखा है कि प्रदेश सरकार के अनुपात समानुपात से त्रस्त बेरोजगार डीएलएड प्रशिक्षित धरना करने को मजबूर। वहीं पर पुरानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के भी सूचना दी गई है कि शिक्षा मंत्री ने शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों को दिया है भरोसा। अभ्यर्थियों का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा मंत्री समेत अधिकारियों से मिला था। बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह ने गुरुवार को उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों से वार्ता के दौरान नियुक्ति के संभावित सभी बिंदुओं पर चर्चा की है और उन्होंने अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया है कि वे जल्द मुख्यमंत्री से मुलाकात करा करके इस मामले का समाधान निकालेंगे। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण विसंगति में सुधार के बाद अड़सठ सौ आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की नियुक्ति होनी है। अभ्यर्थी करीब डेढ़ साल से नियुक्ति की मांग को लेकर के धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल में ममता विजय यादव, अमरेंद्र सिंह पटेल, कृष्णा चंद्र व विक्रम ने बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह, प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा स्कूल महानिदेशक निदेशक व संयुक्त शिक्षा निदेशक के साथ में वार्ता की। सीटी नर्सरी और डीपीएसई में प्रवेश पाँच से लेकर के बीस तक होगा। लिखा है कि सीटी नर्सरी एवं डीपीएसई में प्रवेश का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने जारी कर दिया है। तो वहीं पर बीएड में एडमिशन को लेकर के भी सूचना है, दस फरवरी से भर सकेंगे BED प्रवेश परीक्षा के फॉर्म। संयुक्त BED प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन फॉर्म 10 फरवरी से भरे जाएंगे। आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और जो नए छात्र हों तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी ऑथेंटिक अपडेट्स सबसे पहले मिलती रहें। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर के छात्र छात्राएं 10 मार्च तक आवेदन कर सकेंगे। 20 से 25 अप्रैल तक बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी प्रवेश परीक्षा कराएगा। बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी को एक बार फिर से बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने की जिम्मेदारी मिली है। शासन की ओर से एक फरवरी को विज्ञापन जारी करने के निर्देश दिए गए थे। इसी क्रम में बीयू ने बृहस्पतिवार को विज्ञापन जारी कर दिया है। कुल सचिव विनय कुमार सिंह ने बताया कि 10 फरवरी से लेकर के 10 मार्च तक बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। 20 से 25 अप्रैल तक प्रवेश परीक्षा कराई जाएगी। अगली सूचना केंद्रीय बजट की है, उसके बाद में हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। कल बजट तो पारित हो गया, लेकिन विद्यार्थियों को, युवाओं को बहुत ज़्यादा निराशा मिली। बाकी ठीक ही है, बहुत ज़्यादा लोक लुभावनी योजनाएं नहीं रही हैं। और यहाँ पर लिखा है कि बजट में जैसे प्रधानमंत्री कहते हैं कि मेरी, मैं केवल चार जातियाँ मानता हूँ, महिला, युवा, किसान और गरीब। ये देखिए, और ये बजट वैसा ही है, ऐसा मीडिया के हवाले से बताया गया है, लेकिन इसमें युवाओं के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है। कांग्रेस ने भी रोजगार को लेकर के मुद्दा उठाया है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये कांग्रेस के अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, उन्होंने भी कहा कि दो करोड़ नौकरियां, किसानों की आय दोगुना करना, दो हज़ार बाईस सभी को पक्का घर, सौ स्मार्ट सिटी जैसे आज तक वादे आज तक पूरा नहीं हुए। तो प्रधानमंत्री ने खुद कहा था दो करोड़ नौकरियों के लिए, और पिछले साल भी कहा था दस लाख सरकारी नौकरियों के लिए, और कहीं भी कुछ देखने को नहीं मिला। देखिए युवा मंच के संयोजक राजेश सचान का क्या कहना है।
संसद में जो बजट पेश हुआ है उसमें रोजगार सृजन और एक करोड़ जो रिक्त पद देश भर में हैं, इसको लेकर कोई प्लानिंग नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा डेढ़ साल पहले ये घोषणा की गई थी कि केंद्र सरकार के दस लाख पदों को भरा जाएगा, उस संदर्भ में भी कोई बात नहीं है। और कैसे संविधान में जो युवाओं को, लोगों को गरिमापूर्ण रोजगार सुनिश्चित करने की जवाबदेही दी गई है, उसके बारे में भी किसी तरह का प्रयास नहीं दिखता है। आज बेरोजगारी बेइंतहा बढ़ रही है और ऐसा कोई भी प्रोविजन दिखाई नहीं दिया जिससे ये लगे कि सरकार बेतहाशा बढ़ रही बेकारी को लेकर के, उसके समाधान को लेकर के चिंतित हो। युवा मंच इस सवाल पर लगातार धरना प्रदर्शन कर रहा है और हम लगातार इस सवाल की मांग करते कर रहे हैं कि एक करोड़ रिक्त पदों को भरने के लिए केंद्र सरकार अभी भी व्यवस्था करे, ऐसा प्रावधान करे जिससे रोजगार का सवाल हल हो सके।
कल युवा मंच की तरफ से पत्थर गिरजाघर में जबरदस्त प्रदर्शन भी हुआ, जो शिक्षक भर्तियां और अन्य भर्तियां प्रदेश में रुकी हुई हैं।
तो अक्सर लोग पूछते हैं कि जो सरकार है वो वैकेंसी निकालती क्यों नहीं है। तो आपने देखा होगा कि 2005 के बाद में जब कांग्रेस की सरकार केंद्र सरकार केंद्र में आई थी तो उसके बाद से रेलवे ग्रुप डी की तीन चार वैकेंसी लगातार प्रतिवर्ष नियमित तरीके से आई। उसके बाद में फिर आईबीपीएस का गठन भी किया गया और आईबीपीएस में बहुत सारी बैंकों की वैकेंसीज निकली दो हज़ार आठ आठ नौ में। और इसी तरीके से अगर राज्यों की बात करें तो राज्यों में, राजस्थान में अभी पिछली कांग्रेस की सरकार थी, वहाँ पर भी बहुत सारी वैकेंसीज आई, लेकिन कांग्रेस की सरकार केंद्र में भी चली गई वैकेंसी निकालने के बावजूद भी। और इसी तरीके से राजस्थान में भी आरोप भी लगने लगते हैं कि भ्रष्टाचार, करप्शन, पेपर लीक। मध्य प्रदेश में पिछले चार पाँच साल से कोई भर्ती निकली नहीं, पीसीएस भी निकला था, अभी निकला है, आपने देखा होगा साठ पदों का विज्ञापन निकला मध्य प्रदेश से पीसीएस का, और वहाँ भी भर्तियों का बहुत खराब हाल है। और यही कारण है कि वहाँ पर दोबारा भी कांग्रेस की सरकार आ गई, माफ़ कीजिएगा बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई। छत्तीसगढ़ ने वैकेंसी निकाली, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस हार गई। उत्तर प्रदेश में समाजवादी की पार्टी की जब सरकार आई थी 2012 में, उसके बाद से बहुत सारी वैकेंसीज निकली। वैकेंसीज निकालने के लिए आयोग, अलग आयोग का गठन भी किया गया, यूपी ट्रिपल एस सी। और यूपी ट्रिपल एस सी के अलावा भी बहुत सारी भर्तियां हुई, जैसे पुरानी भर्ती एक कंप्लीट हुई बहत्तर हज़ार शिक्षकों की, फिर लेखपाल की भर्ती अलग से निकली और उसके बाद से अलग से वैकेंसी उनतीस हज़ार वैकेंसी निकली शिक्षकों की जूनियर की, और बहुत सारी भर्तियाँ निकली। लेकिन सपा सरकार भी हार गई। और आप लोगों ने देखा होगा कि जो दूसरे मुद्दे हैं उनसे सरकारों को ज़्यादा फ़ायदा होता है, जैसे राशन की योजना हो गई, आवास की योजना हो गई, शौचालय की योजना हो गई, फ्री बिजली फ्री पानी की योजना हो गई, ये चीज़ें ज़्यादा चुनावों में काम करती हैं, इसीलिए सरकार रोज़गार को ज़्यादा ध्यान नहीं देती। चलिए देखते हैं जो वैकेंसी निकल रही है उन्हीं को देखते हैं। अगली सूचना है बुलंदशहर से भी कस्तूरबा गांधी आवासीय जो बालिका विद्यालय होते हैं वहाँ से भर्ती आई है। लगभग अट्ठाईस पदों पद हैं, अलग अलग जिलों से वैकेंसीज निकल रही हैं। अभी आजमगढ़ से निकली, बाराबंकी से निकली, और ये नोटिफिकेशन आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम चैनल की लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध रहती है प्रत्येक वीडियो की। तो यहाँ पर विभिन्न विषयों के पद हैं, आप लोग देख सकते हैं। एकेडमिक के आधार पर ये भर्ती होती है, अलग अलग विषय के बारे में जानकारी दी गई, यहाँ पर ये विषय लिखे हुए हैं। और इसके लिए आप लोगों को विज्ञप्ति अगर चाहिए तो आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी, Bulandshahr dot N I C dot in. और इस प्रारूप में आपको पूरा जो आवेदन है वो भरना है, आवेदन भर करके भेज देना है। अगली जो सूचना है वो यूपी ट्रिपल एस सी की है। यूपी ट्रिपल एस सी ने आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट के एक हज़ार दो पदों पर भर्ती का विज्ञापन निकाल दिया है। ऑनलाइन आवेदन बारह फरवरी से शुरू होंगे। उत्तर प्रदेश विधानमंडल का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है और पाँच तारीख को बजट भी पेश किया जाएगा। देखने वाली बात रहेगी कि इसमें भर्तियों को लेकर के क्या चर्चाएं होती हैं।
हालांकि बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं, विपक्ष के जो विधायक हैं, उनके पास उन्होंने ज्ञापन दिया है और विद्यार्थियों ने अनुरोध भी किया है कि विधानसभा में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की जो बात है वो रखी जाए और उम्मीद है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर इस बार भी चर्चा होगी। इग्नू में प्रवेश की अंतिम तिथि 15 फरवरी तक बढ़ा दी गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक विज्ञप्ति जारी की है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और ये विज्ञप्ति है R O A R O exam की। लिखा ग्यारह फरवरी को ये परीक्षा प्रदेश के लगभग अंठावन जनपदों में होगी। जिन जनपदों में ये परीक्षा होनी है उनके यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं और ये भी बताया गया कि अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दिए गए हैं। विद्यार्थी ओ टी आर नंबर के द्वारा अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एक और सूचना है कि पीसीएस आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाने की विद्यार्थियों ने मांग की है। इसको लेकर के विद्यार्थियों ने ज्ञापन भी दिया है। लिखा है कि पीसीएस परीक्षा 2024 के लिए शुल्क जमा करने और आवेदन तिथि बढ़ाने के लिए प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में ज्ञापन दिया है। समिति के मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि परीक्षा शुल्क जमा किए जाने के लिए निर्धारित अंतिम तिथि वाले दिन और इससे पहले तीन दिनों से आयोग की वेबसाइट का सर्वर बहुत धीमा था, जिसकी वजह से हजारों अभ्यर्थी आवेदन की प्रक्रिया से आवेदन की प्रक्रिया पूरी करने से वंचित रह गए थे। अगर उन्हें अतिरिक्त अवसर नहीं मिला तो ये विद्यार्थी परीक्षा नहीं दे पाएंगे। आज के वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर से कहूँगा कि अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक बस कर दिया करें।